दोस्तों, VOICE OF MP में आपका स्वागत है और मैं हूं अब्दुल अली ईरानी। प्रगति तभी प्रगति है जब वो निरंतर हो, और नीमच की प्रगति निरंतर यदि हम चाहते हैं तो इसके लिए मास्टरप्लान का लागू होना अहम आवश्यक है। बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि नीमच का मास्टरप्लान जो स्वीकृत पड़ा हुआ है उस पर क्रियान्वयन हो, लेकिन बार-बार ये बात सामने आ रही है कि जनप्रतिनिधियों की इच्छा शक्ति की कमी और नेतृत्व को जिस प्रकार से नीमच के विकास के लिए नई-नई योजनाओं को लागू कराने में रुचि लेनी चाहिए उसका सर्वथा अभाव दिखता है। मेरे साथ मौजूद है वरिष्ठ एडवोकेट मनीष जी जोशी जी, इनसे बात करते हैं कि मास्टरप्लान को लेकर इनका क्या कहना है। सर, स्वागत है VOICE OF MP में। नीमच के विकास में मास्टरप्लान की अहम रोल है, क्या कहेंगे?
देखिए, जहाँ तक मेरी जानकारी है कि नीमच का जो मास्टरप्लान है 2003 से लेके अब तक दो बार स्वीकृत हो चुका है, लेकिन आज तक उसका हमारे जो जनप्रतिनिधि हैं वो क्रियान्वयन नहीं करा पाए। और सबसे मज़ेदार बात यह कि क्रियान्वयन कब नहीं करा पा रहे हैं, जब नीमच से लेके दिल्ली तक उनकी सरकार है और वो ये बोलते हैं कि ये डबल इंजन की सरकार है। और डबल इंजन की सरकार भी क्या कहती है, अगर आप दिल्ली से लेके भोपाल से नीमच तक आए तो दिल्ली में इनके माननीय प्रधानमंत्री जी मोदी है, भोपाल में इनके माननीय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी चौहान है। इन ये दोनों और इनकी पार्टी की गाइडलाइन और इनकी पार्टी की नीति रीति अब ये कहती है कि हम जो देश को एक, एक अलग सदी में ले जाना चाहते हैं, इस वर्ल्ड का सिरमौर बनाना चाहते हैं, तो उसके तहत ये कहते हैं कि अगर किसी भी शहर का विकास हो तो वो एक मास्टरप्लान के तहत हो। लेकिन आप और हम देख रहे हैं कि हमारे यहाँ दो दो बार स्वीकृत होने के बाद आज तक उसका क्रियान्वयन नहीं हो पाया। और ये तमाम जो गलतियाँ हैं ये हमारे जनप्रतिनिधियों की उदासीनता की वजह से। कल सबसे बेहतरीन मौका एक इन लोगों के पास था कि आपके मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी चौहान जो है नीमच में पधारे थे, लेकिन ये लोग सिर्फ लाडली बहना योजना, लाडली बहू योजना और लाडली सास योजना, एक हज़ार रुपये की जो राशि महीने में पेंशन देनी है उसी पे रह गए और उसी पे बच्चों की तालियां पिटवाते रह गए। एक भी जनप्रतिनिधि जो है नीमच का, जावत, जावत से तो हमारे मंत्री जी भी हैं, लेकिन किसी ने ये कोशिश नहीं करी कि नीमच को जो है मास्टरप्लान के तहत जो आगे बढ़ाया जाए और ऐसी कोई सौगात दी जाए। बंगला बगीचा समस्या आज मुंह फाड़े खड़ी हुई है बरसों से इस शहर के सामने, लेकिन उस पर कोई बात नहीं हुई। सिर्फ जो है एक एक हज़ार रुपये की पेंशन को लेके ये तालियां पिटवाते रहे, बहना बहनों के बहाने, सास के बहाने, बहू के बहाने, और उसके अलावा कुछ भी नहीं हुआ।
जो मास्टरप्लान है उसको लागू करने में तीन लोगों की अहम भूमिका है, एक तो मध्यप्रदेश शासन की, स्थानीय प्रशासन की और नगर पालिका की। क्या आप मानते हैं कि राजनीतिक नेतृत्व की कहीं ना कहीं विकासवादी सोच में कमी रह गई?
निश्चित रूप से, निश्चित रूप से। आप देखिए, मैं कहना चाहता हूँ कि मंदसौर, मंदसौर नीमच, जहाँ तक मैं समझता हूँ मंदसौर, नीमच और चित्तौड़, हम लोग बचपन से इस एरिया में नीमच के हम बाशिंदे हैं, मंदसौर हमारा लगा हुआ मध्यप्रदेश का निकटवर्ती ज़िला है, और इधर अगर अपन राजस्थान में जाए तो आपका सीमावर्ती ज़िला। आप चित्तौड़ और मंदसौर से कंपैरिजन कर लीजिए, आज कहाँ है? जबकि आप पुरानी स्थिति देखें तो नीमच नीमच बहुत ज़्यादा आगे था इन दोनों शहरों से, लेकिन वहाँ के जनप्रतिनिधि सजग रहे और हमेशा अपने क्षेत्र को बढ़ाने के लिए उनके पास योजनाएँ थी। तो आज आप चित्तौड़ को देख लें, चित्तौड़ से अगर आप नीमच को कंपेयर करें तो हम कहाँ रह गए? हम आज भी आप चलिए भाटखेड़ा से ले भाटखेड़ा से लेके जावत फंडे तक धूल खाने को मजबूर हैं, और आप चित्तौड़ में देखिए चारों तरफ जो है फोर लेन का जाल बिछा दिया।
आपने बढ़िया बात कही। मास्टरप्लान जब नीमच के लिए स्वीकृत हुआ था तब इंदौर और उज्जैन के लिए भी स्वीकृत नहीं हुआ था, लेकिन लागू हमारे यहाँ नहीं हो पाया।
जी, उसके पीछे सिर्फ इनके जो मैंने मैं ये कहना चाहता हूँ कि जनप्रतिनिधियों के जो निजी स्वार्थ हैं उस वजह से सिर्फ ये मास्टरप्लान का जो है क्रियान्वयन नहीं करा पा रहे हैं और इनमें कहीं न कहीं इच्छा शक्ति की कमी है। जैसा कि मैंने पहले बोला कि ये कहते हैं कि हमारी डबल इंजन की सरकार है, तो या तो ये जनता के सामने इस बात को बताए कि कहाँ अड़चन आ रही है और कहाँ ऐसी मजबूरी है कि एक तरफ तो आप कहते हो कि डबल इंजन की सरकार है, तो ऐसी क्या मजबूरी है कि आप जो है दो दो बार मास्टरप्लान स्वीकृत होने के बाद उसका क्रियान्वयन नहीं करा पा रहे हैं।
मास्टरप्लान लागू हो जाता है तो नीमच की तस्वीर कितनी खूबसूरत होगी, कैसी होगी?
निश्चित रूप से नीमच तो प्राकृतिक रूप से जो है खूबसूरत शहर है। अगर नीमच के लेवल के आप दूसरे शहर देखें तो जितने चौड़े सड़क और जितनी प्राकृतिक सुंदरता यहाँ दी है, या जिस तरीके से पहले हमारे यहाँ जो टीआईटी होती थी, टाउन इम्प्रूवमेंट ट्रस्ट जो होती थी, उसके प्रशासनिक अधिकारी डायरेक्ट आईएएस होते थे, एसडीएम होते थे। तो जो पुराना नीमच उन लोगों ने जो बसाया, वहाँ उनका कहीं न कहीं इच्छा शक्ति दिखती है, कहीं न कहीं उनके कार्य करने की शक्ति नीमच की पुरानी कॉलोनियों में दिखती है। लेकिन उसके बाद जो भी हुई है, आप देखें अगर नई कॉलोनियाँ कहीं पे भी बनी है तो उसमें आप अपनी कार नहीं घुमा सकते। तो अगर मास्टरप्लान अगर लागू होता है तो आप देखिए हर शहर की, हिंदुस्तान में अच्छे से अच्छे शहरों की रंगत चेंज कर दी। इंदौर और उज्जैन हमारे सामने इस बात का उदाहरण है।
मास्टरप्लान लागू हो जाता तो नीमच की रंगत चेंज हो जाए। नीमच जो कि आम बाशिंदे का सपनों का नीमच है, यदि उस नीमच को यदि हम लोग हासिल करना चाहते हैं, उसे यथार्थ के चरितार्थ पर देखना चाहते हैं, तो निश्चित रूप से मास्टरप्लान लागू कराना अहम जिम्मेदारी है जनप्रतिनिधियों की। एक मौका चूक गए शिवराज सिंह चौहान के दौरा, दौरे के दौरान, पुरान समय अभी गया नहीं है, यदि 20 साल निकल गए हैं तो अगर राजनीतिक इच्छा शक्ति मजबूत होगी तो इस प्लान को तुरंत से अभी चुनाव से पहले लागू करवाया जा सकता है, इस पर अमल हो सकता है और नीमच के बाशिंदों को मास्टरप्लान वाला नीमच मिल सकता है। VOICE OF MP के लिए मेरे सहयोगी पवन राव शिंदे के साथ अब्दुल अली ईरानी।